कोटा में आकैशी बिजली चार बच्चों पर कहर बन कर गिरी जिससे उनकी दर्दनाक मौत हो गई वहीं पांच अन्य बच्चे घायल हो गई यह सभी बक्रियां चराने के लिए जंगल में गई हुए थे घटना कोटा ग्रामेन के कनवास शेत्र के करड़ा गाउं के है जहां आज कुछ बच्चे जंगल में बक्रियां चरा रहे थे तबी बारिश शुरू हो गई सभी बच्चों ने बारिश से बच्चने के लिए एक पेड़ के नीचे शरंड ली लेकिन बदकिस्मती से बिजली उसी पेड़ पर गिरी जिसके नीचे वो बच्चे खड़े थे ऐसे में चार बच्चों की मौकी पर ही दर्दुनाक मौत हो गई पांच अन गंभी रुप से घायर हैं जिने लाज के लिए कनवास वास केंदर लाया गया बिजली गिरने से पेड़ और एक दर्जन बक्रियां भी बुरी तरह जोलस गए कटना के सूचन मिलते ही पुरे गाउं में कोहराम मच गया बच्चों के परिजन अस्पताल पहुँचे जहां हर ओर चीक पुकार मची थी सभी म्रतक बच्चों का पोस्त माटम कराया गया है आज कनवास उपकंड शित्र में ग्राम पंचाइद नाता के घड़ा गाउं में आकाशी बिजनी गेने से चार लोगों की मौत हो गई और छे लोग गाय लुए हैं साथ ही 11 बकरिया और एक गाई भी मरत शुटी हैं इसके अलवा कनवास के खजूर्णा क्राम पंचाइद के किशोरपुरा ग्राम में दो गाय लुए हैं वो भी आकाशी बिजनी गेने से खाल गए हैं मरतकों को उचित मौहाजराशी चार लाग लोगों की पर्ति सदक दी जाएगी जिसके लिए प्रक्रिया सुरू कर दी के जिए यचित में आर tussen आर लोगों का स्था हैं जिसनास दोर नहाईएद के लिएम, जिसनास होगोगाा थाल गिए हैं ंजस इरया बाद… पाम्टार के लिएसा है पर छैसो कर दोडं़ कर दो कि अपर जागा जागा है झाया जागा है।